नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Competition Community में। मैं हूं आनंद कुमार। CGPSC prelims live crash course के बाद Competition Community अपना अगला प्रोग्राम लॉन्च करने जा रहा है, जिसका नाम है CGPSC mains comprehensive crash course 2021-22। 13 फरवरी 2022 को आपका CGPSC प्रीलिम्स का एग्जाम कंडक्ट होना है और उसके ठीक 3 से 4 महीने के बाद आपका CGPSC मेंस का एग्जाम कंडक्ट होगा। और अगर आप इस एग्जाम को लेकर थोड़ा सा भी सीरियस हैं और अगर आपको इस वर्ष की प्रीलिम्स की तैयारी पे भरोसा है और अगर आपने सपना देख रखा है कि इस एग्जाम को क्रैक करके आपको डिप्टी कलेक्टर बनना है, डीएसपी बनना है या कोई और अदर पोस्ट चाहिए, तो इस एग्जाम के पूरे प्रोसेस में सबसे बड़ा पड़ाव आपका मुख्य परीक्षा है। और मुख्य परीक्षा जो है यूं ही नहीं निकलता, इसके लिए प्रॉपर आपके अंदर स्किल डेवलप होना चाहिए। इस एग्जाम के अकॉर्डिंग प्रॉपर आपको कंटेंट इनहेंस करने आना चाहिए, सही मार्गदर्शन की आवश्यकता होगी, सही पथ पर आप चल सके, ये बहुत ज़रूरी है इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए। और Competition Community आपको इस प्रोग्राम के माध्यम से या फिर इस कोर्स के माध्यम से One Stop One Solution देने जा रहा है। और मुझे नहीं लगता कि आज तक छत्तीसगढ़ में किसी भी इंस्टीट्यूट ने आपको One Stop One Solution दिया होगा या किसी को भी दिया होगा। वादे बहुत बड़े-बड़े किए गए होंगे, लेकिन One Stop One Solution मुझे नहीं लगता कि बेहतर कंटेंट, बेहतर डिलीवरी के साथ, या फिर कोई एक बच्चा जब एक कोचिंग संस्थान पे जाता है, जब वो पढ़ता है, तो उसे लगना चाहिए कि प्रॉपर मेरा प्रिपरेशन जो है वो हो चुका है, कंप्लीट प्रिपरेशन यहीं से हो चुका है, मुझे बाहर से किसी मटेरियल की आवश्यकता नहीं पड़ी। और मुझे नहीं लगता कि आज तक छत्तीसगढ़ में ऐसा हुआ होगा, लेकिन होगा। अब दावा है, वादा है कि Competition Community आपको One Stop One Solution देने जा रहा है। किस तरह से देने जा रहा है तो आप आज का ये वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखना। इसलिए मत देखना कि इस कोर्स की डिटेल जो है आपको इस वीडियो में किया गया है, आप इसलिए देखना ताकि आपको पता चल सके कि क्या इतने पॉइंट्स पे इतने सारे सॉल्यूशन एक जगह पे मिल सकता है। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा और लास्ट में आप सोचने पर मजबूर जरूर होंगे कि क्या सच में ऐसा हो सकता है। हम करके दिखाने वाले हैं, क्योंकि Competition Community का इंफ्रास्ट्रक्चर इतना बड़ा हो चुका है कि हम पूरी क्षमता के साथ में, पूरी ताकत के साथ में आपके लिए वर्क करने जा रहे हैं। हार्ड वर्क करेंगे, आपको बेहतर तरीके से सही मार्गदर्शन देंगे। आपका जो जो रिक्वायरमेंट है इस एग्जाम को लेकर वो सब कुछ आपको यहीं मिलने वाला है।
और जब भी हम मेंस एग्जाम की बात करते हैं तो सबसे पहले पॉइंट पे क्या बात होता है? चलो मान लिया कि आपने पूरे साल भर पढ़ाई किया और आप में से मैक्सिमम लोगों ने पूरे पूरे साल भर पढ़ा भी होगा, लेकिन आपने पढ़ा, अपना नॉलेज गेन किया, प्रीलिम्स के लिए नॉलेज गेन किया, वो बहुत अच्छी बात है। लेकिन क्या सिर्फ नॉलेज गेन करके मेंस एग्जाम को क्रैक किया जा सकता है? ना, ये भूल करना भी मत, क्योंकि मेंस एग्जाम क्रैक करने के लिए नॉलेज के साथ साथ उस नॉलेज का जो कंटेंट है वो इन्हेंस कैसे करें, ये आपको प्रॉपर तरीके से करने आना चाहिए। तो इसीलिए इस कोर्स में कंटेंट इन्हेंसमेंट की बात सबसे पहले पॉइंट पे किया गया है। और ये कंटेंट इन्हेंस हम आपको कैसे करके दिखाएंगे या फिर आपके अंदर की क्षमता को कैसे बढ़ाएंगे, आगे के स्लाइड में मैं आपको बताने वाला हूं। दूसरा पॉइंट आता है स्किल इन्हेंसमेंट। आप मेंस एग्जाम को बिना स्किल इन्हेंस किए क्रैक कर ही नहीं सकते। तो स्किल को इन्हेंस कैसे किया जाता है या फिर क्या-क्या इसमें पॉइंट्स होते हैं, आगे हम बात करने वाले हैं। इस कोर्स के फीचर्स क्या-क्या होंगे, क्या-क्या इसमें मिलने वाला है, किस तरह से मिलने वाला है, क्या माध्यम होगा, सब कुछ इसमें आपको पता चलेगा। और कुछ एडिशनल बेनिफिट्स जो आपको दिया जा रहा है इस पैकेज में, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस एडिशनल बेनिफिट्स के दम पर ही मैं यहाँ पर कह रहा हूं कि Competition Community आपको One Stop One Solution देने जा रहा है। और ऑनलाइन एजुकेशन में जो सबसे बड़ा अगर मैं बैरियर कहूं तो वो होता है डाउट का। ये फैमिलीज के लिए भी होते हैं, बच्चों के लिए भी होते हैं कि पढ़ते समय अगर डाउट आ जाए तो क्या करें। दावे तो बहुत बड़े-बड़े किए जाते हैं कि हम डाउट के लिए ये करेंगे वो करेंगे, पर हो नहीं पाता शायद। लेकिन हमने ऐसा मैकेनिज्म तैयार किया है जिससे आपका जो डाउट है वो ना सिर्फ बेहतर तरीके से सॉल्व करेंगे परंतु जल्दी भी करेंगे। इसके लिए हमने एक बहुत ही बेहतरीन मैकेनिज्म तैयार किया। तो हर एक पॉइंट को समझते हैं कि इस क्रैश कोर्स में आप कैसे बेहतर तरीके से प्रिपरेशन कर सकते हैं इस कोर्स के माध्यम से। सबसे पहले पॉइंट पे हम क्या बात कर रहे थे, कंटेंट इन्हेंसमेंट की। देखो, मैक्सिमम लोग अगर सीरियस हैं इस एग्जाम को लेकर तो उन्होंने साल भर पढ़ाई किया होगा, हर सब्जेक्ट को उन्होंने पढ़ा होगा। अब वक्त क्या है कंटेंट को इन्हेंस करने का। इस 3 से 4 महीने में आपको ये पता होना चाहिए कि आपने जिस सब्जेक्ट को पढ़ा है उस सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या-क्या हैं और इंपॉर्टेंट टॉपिक से भी इंपॉर्टेंट क्रक्स कैसे निकलेगा। और जब आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, चाहे 2 नंबर में हो चाहे 4 नंबर में हो, तो उस क्रक्स में से भी जो पूछा गया है सिर्फ उतने का आंसर कैसे लिखें, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है। तो हम इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उस सब्जेक्ट के उसका क्रक्स भी देंगे और उस क्रक्स के आधार पे आपको ये भी बताएंगे कि इस क्रक्स से अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको कैसे लिखना है, ताकि आप रास्ता ना भटके। जो दो तीन बार मेंस दे चुके हैं वो बहुत अच्छी तरीके से समझ चुके होंगे कि हम किस टॉपिक पे बात कर रहे हैं या फिर किन पॉइंट्स को समझाने की कोशिश कर रहे हैं। क्योंकि होता क्या है कि जब भी आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है तो अगर आपने बेहतर तरीके से अपने कंटेंट को इन्हेंस नहीं किया है तो या तो आप जो क्वेश्चन की डिमांड है उस आधार पे आंसर नहीं लिख पाते, या फिर जब आपने कंटेंट को इन्हेंस ही नहीं किया है तो आपको उस वक्त उसका कॉन्सेप्ट जो है वो याद नहीं आ पाएगा। तो इसीलिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट टॉपिक को आइडेंटिफाई किया जाएगा, उसका क्रक्स आपको बताया जाएगा और कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पर भी बात किया जाएगा, क्योंकि कई ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिसमें कॉन्सेप्ट की आवश्यकता आपको पड़ेगी। क्योंकि जब तक अपना कॉन्सेप्ट आप क्लियर नहीं करोगे तो क्वेश्चन की डिमांड को आप नहीं समझ पाओगे कि वो क्वेश्चन आपसे क्या पूछना चाह रहा है। तो इसीलिए कॉन्सेप्ट बिल्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जब आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाए तो सबसे पहले आप ये समझें कि क्वेश्चन की डिमांड क्या है। तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो कॉन्सेप्ट पर ही आंसर लिखे जा सकते हैं, तो अगर आपका कॉन्सेप्ट बिल्ड होगा तो आप बेहतर उत्तर लिख सकते हो। तो इस क्रैश कोर्स में हम कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पर भी वर्क करने वाले हैं आपके साथ। तीसरा point, updated and important information for mains. पिछले साल से इस साल बहुत सारी चीजें चेंज हो चुकी हैं, तो जो अपडेटेड कंटेंट है, जो लेटेस्ट कंटेंट है, उस पर ही वर्क किया जाएगा और उसी के आधार पे आपको पढ़ाया जाएगा, सिखाया जाएगा कि इस इंपॉर्टेंट अपडेट्स के साथ में आप कैसे उत्तर लेखन करें। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आपने पूरे साल भर भर ले पढ़ा हुआ हो, लेकिन कंटेंट इन्हेंस करने आना चाहिए। और इस क्रैश कोर्स के माध्यम से हमारा जो फोकस होगा वो कंटेंट इन्हेंसमेंट पर होगा। बात समझ आ रही है? अगले पॉइंट पे मैं बात करूं तो इंपॉर्टेंट हो जाता है स्किल एनहेंसमेंट। स्किल इनहेंस को करना बहुत ज़रूरी है। आपने सब कुछ पढ़ लिया, आपने कंटेंट को इनहेंस भी करके रखा है, लेकिन आंसर राइटिंग को कैसे इंप्रूव करें? कई बार ऐसा होता है कि आपने एक टॉपिक को पढ़ रखा है, आपने सोच कर रखा है कि इस टॉपिक से हो सकता है दस नंबर के क्वेश्चन आएंगे, और मान लो कि उस टॉपिक से दो नंबर के क्वेश्चन आ गए। जो लोग मेंस का एग्जाम दे चुके हैं वो समझ रहे होंगे कि मैं क्या कह रहा हूं।
और उनके साथ में ये जो घटना है हुआ भी होगा। तो अगर उस टॉपिक से 10 नंबर के टॉपिक की जगह 2 नंबर का क्वेश्चन पूछ दे तो 2 नंबर में आप उसे कैसे लिखोगे, क्योंकि वर्ड लिमिटेशंस है यहाँ पर। तो ये बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आपका उत्तर लेखन शैली किस प्रकार से होना चाहिए, क्वेश्चन की डिमांड क्या है, उस आधार पे आप कैसे लिखें। अगले पॉइंट पे अगर आप आओगे तो वर्ड लिमिटेशंस की बात हो जाती है। वर्ड लिमिटेशंस यानी कि जो क्वेश्चन पूछा गया, क्वेश्चन के डिमांड पे आपको इतने ही वर्ड्स में लिखना है, तो वर्ड लिमिटेशन से आप रास्ता ना भटकें, ये सिखाया जाएगा वर्ड लिमिटेशंस में। जितने नंबर के क्वेश्चंस पूछे गए हैं उतने ही नंबर में उसका उत्तर कैसे समेटें, तो वर्ड लिमिटेशंस भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। Time management and stress management, पूरे उत्तर में यानी कि जितना भी वक्त आपको दिया जाता है कैसे उत्तर लेखन को समेटें, कैसे प्रॉपर तरीके से टाइम को मैनेज करें कि आपका पूरा पेपर बेहतर तरीके से सॉल्व हो सके। और चाहे आप एग्जाम हॉल में बैठे हो, चाहे घर में पढ़ाई कर रहे हो, स्ट्रेस तो होता ही होता है। तो एग्जाम, एग्जाम हॉल में कैसे स्ट्रेस मैनेज करें, आप घर में जब पढ़ रहे हो तो कैसे स्ट्रेस मैनेज करें, इस पर भी हम वर्क करने वाले हैं। और इसके अलावा understanding of mains question paper, ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है मुझे लगता है ये चारों पॉइंट में, क्योंकि जब तक आप क्वेश्चन को नहीं समझेंगे तब तक आप एक बेहतर उत्तर नहीं लिख सकते। मान लीजिए आपके सामने एक 10 नंबर का क्वेश्चन है और 10 नंबर का जब आप क्वेश्चन पढ़ोगे तो आपको लगेगा कि इसमें 2-3 तरह की बातें की गई हैं, तो उस क्वेश्चन को कैसे बाइफरगेट करके 10 नंबर में आप एक बेहतर उत्तर लिख सकते हैं बिना भटके, इस पर भी हम वर्क करेंगे। इस पर भी हम आपको सिखाएंगे कि कैसे आप क्वेश्चन को समझें, क्वेश्चन की डिमांड को समझें और उसके आधार पर उत्तर लिखें और सही दिशा में लिखें, भटके ना, इस पर भी हम वर्क करेंगे। बात समझ आ रही है? इसके बाद इस कोर्स में आपको क्या-क्या मिलने वाला है, क्या-क्या फीचर्स है, सबसे पहले हम इसको देख लेते हैं। तो स्मार्ट बोर्ड प्रेजेंटेशन, जिस तरह से जिस क्वालिटी के साथ आपको ये वीडियो मिल रहा है उसी माध्यम से आपको वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड कराए जाएंगे। एक्सपर्ट फैकल्टीज द्वारा आपके वीडियो लेक्चर्स को प्रोवाइड कराए जाएंगे। डाउट क्लियरेंस, क्लियरेंस मैकेनिज्म होगा। ये डाउट क्लियरेंस मैकेनिज्म को मैं आगे आपको बेहतर तरीके से समझाऊंगा कि मैं, हम आप लोगों के डाउट्स को किस तरह से क्लियर करने वाले हैं। अगर आप हिंदी या फिर इंग्लिश माध्यम, किसी भी माध्यम के एस्पिरेंट हो, आपके लिए यह कोर्स जो है बहुत ही बेनिफिट होगा। दोनों ही माध्यम के छात्राओं का विशेष रूप से ख्याल रखा जाएगा। अगर नोट्स की बात करें तो आपको सॉफ्ट कॉपी तो दिया ही जाएगा, हार्ड कॉपी भी नोट्स के तौर पर आपके घर कुरियर किया जाएगा।
सॉफ्ट कॉपी में जो आपको नोट्स अवेलेबल कराया जाएगा वेबसाइट पे, उसे आप अंडर मार्क करके भी पढ़ सकते हैं। तो ये भी इसका एक बहुत ही बेहतर तरीके से अपडेट किया गया है और अगर अपडेटेड एंड रिलेवेंट कंटेंट के साथ आपको डिलीवर किया जाएगा। ये इस कोर्स के फीचर्स हैं। अब हम बात करते हैं कि इस कोर्स में आपको क्या-क्या मिलने वाला है, क्योंकि जब भी एक मेंस का प्रिपरेशन करने वाला बच्चा सोचता है कि मेंस के प्रिपरेशन में किन-किन चीज़ों की आवश्यकता होती है, उन हर आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए हमने यहाँ पर कुछ पॉइंट्स बनाए और इस पे बहुत वर्क किया गया, बहुत महीनों से वर्क किया गया। हर पॉइंट पे ध्यान रखा गया है कि क्या-क्या ज़रूरत पड़ सकता है। सबसे पहला पॉइंट, आपको CGPSC mains crash course available कराया जा रहा है, जो कि लगभग 200 से 250 घंटे के वीडियो लेक्चर्स होंगे इसमें। और इन वीडियो लेक्चर्स में जो पूरी तरह से फोकस किया जाएगा कि एक अच्छा उत्तर लेखन कैसे करें, इस पर बात किया जाएगा। और इस कोर्स की खास बात यह भी है कि इसमें हम आपको CGPSC mains complete online course का एक्सेस भी दे रहे हैं और दोनों माध्यमों का दे रहे हैं। प्रेजेंट टाइम पर हमारी वेबसाइट पर यह कोर्स अवेलेबल है, हिंदी और इंग्लिश माध्यम में अलग-अलग अवेलेबल है। लेकिन यहाँ पर अगर आप हिंदी मीडियम के एस्पिरेंट हो तो भी, इंग्लिश मीडियम के एस्पिरेंट हो तो भी, हम इस दोनों का एक्सेस जो है आप दोनों को दे रहे हैं। इसके पीछे का तर्क ये है कि बहुत सारे ऐसे इंग्लिश मीडियम के एस्पिरेंट हैं जिनके टेबल पे हिंदी मीडियम के बुक्स भी होते हैं, वो हिंदी लैंग्वेज में भी पढ़ते हैं। तो आपको किसी तरह से किसी समस्या से न जूझना पड़े। आपको लगता है कि इस टॉपिक को मुझे हिंदी में पढ़ना चाहिए, अगर आपको लगता है कि इस टॉपिक को आपको इंग्लिश में पढ़ना चाहिए, तो इसीलिए हमने क्या किया कि दोनों ही भाषाओं के जो हमारे कोर्स हैं उसका एक्सेस हम आपको दे देंगे। और दोनों ही भाषाओं में लगभग 400 से 450 घंटे के जो वीडियो लेक्चर्स हैं वो अलग-अलग हैं। तो आप चाहो तो यहाँ से भी पढ़ सकते हो, क्योंकि पढ़ते समय अगर आपको लगता है कि किसी सब्जेक्ट के किसी टॉपिक को आप पढ़ना चाहते हो, ये आपका प्रिपरेशन नहीं हो पाया है, तो आप इस कंप्लीट ऑनलाइन कोर्स का एक्सेस दोनों ही माध्यमों में आपको प्राप्त होगा और आप वहां से पढ़ सकते हैं जिस भी भाषा में आप कंफर्टेबल फील करें। और इस क्रैश कोर्स में एक सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है पता है, कि अगर आप में से कुछ लोगों को लगता है कि इस टॉपिक पे डिस्कशन करना चाहिए, लेक्चर्स मिलने चाहिए, तो अगर आप में से बहुत सारे लोगों का डिमांड रहा कि इस टॉपिक पे हमें लेक्चर चाहिए, तो हम वीडियो के थ्रू उसे अवेलेबल कराएंगे। लेकिन अगर सिर्फ कुछ लोगों का डिमांड रहा या सिर्फ अगर आपका सिंगल डिमांड रहा कि आप इस टॉपिक को समझना चाहते हैं, तो हम वीडियो कॉल के थ्रू आपको उस टॉपिक को समझाएंगे, उस आपके उस डाउट को क्लियर करेंगे।
कुल मिलाकर कहूं तो ये जो क्रैश कोर्स का जो मेन फोकस है वो आपके कंटेंट को इन्हेंस करना है, आपके आंसर राइटिंग में सुधार करना है, आपको आंसर राइटिंग करवाना है। बात समझ आ रही? अब बात करें अगर हम टेस्ट सीरीज की, तो टेस्ट सीरीज भी हमने इसी पैकेज में शामिल किया है। टेस्ट सीरीज बहुत खास होने वाला है इस साल का। 21 टेस्ट पेपर होंगे इसमें, और 21 टेस्ट पेपर की सबसे बड़ी खास बात यह है कि जब आप टेस्ट दोगे तो 10 दिन में हम आपकी कॉपी को चेक करके दे देंगे, और सिर्फ एक बार चेक नहीं करेंगे, दो बार चेक करेंगे, ताकि आपके कॉपी का एनालिसिस हम बेहतर तरीके से कर सकें। प्रॉपर मार्क करेंगे, प्रॉपर कमेंट करेंगे, आपको यह भी बताएंगे कमेंट के जरिए कि आप यहां पर बेहतर कर सकते थे, इसमें इस टॉपिक में, इस क्वेश्चन में आपने यहां पर कमी किया है, या फिर जहां पर आप बेहतर लिखते हैं तो हम आपको अप्रिशिएट भी करेंगे कि आपने यहां पर जो है वो बेहतर लिखा है। तो दोनों ही भाषाओं में आपका टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल होगा। 10 दिन में कॉपी चेक करके दे देंगे, मार्क करके देंगे, कमेंट करके देंगे, बेहतर तरीके से आपकी कॉपी, कॉपी का एनालिसिस होगा। और सबसे बड़ी बात कि यह टेस्ट सीरीज ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों ही मोड पर अवेलेबल होगा। लेकिन ऑफलाइन के लिए एक कंडीशन है कि ऑफलाइन यह टेस्ट सीरीज आपको रायपुर और बिलासपुर के सेंटर पर ही अवेलेबल होगा, और ऑफलाइन में सीट लिमिट होगा सिर्फ 100। तो आप जितना जल्दी रजिस्ट्रेशन करा लेंगे उतना जल्दी फायदेमंद में रहेंगे ऑफलाइन के लिए। समझ आ गई बात? अगले पॉइंट पे अगर हम बात करें CGPSC mains test series toppers answer sheet, 2019 और 20 के जो टॉपर्स हैं जिन्होंने हमारे यहाँ टेस्ट सीरीज ज्वाइन किया था, उनके आंसर शीट भी हम आपको देंगे। लगभग ये 30 टेस्ट का होगा, ताकि आप समझ सकें कि एक टॉपर कैसे अपना उत्तर लिखता था। क्योंकि ये तो बहुत जाहिर सी बात है कि जब भी कोई मेंस का प्रिपरेशन करेगा तो उसके जहन में तो आएगा ही, वो तो सोचेगा ही कि जो पिछले साल इस लड़के ने टॉप किया था, इसका ये रैंक आया था, उसका उत्तर लेखन कैसे होगा। तो आपकी तैयारी बेहतर हो सके, आप दूसरों से सीख सके, एक टॉपर कैसे उत्तर लिखता था, उसको कैसे मार्क्स मिलते थे, ये सब कुछ जान सके। इसीलिए यहाँ पर आपको टॉपर्स के आंसर शीट लगभग 30 सेट अवेलेबल कराए जाएंगे। अगले पॉइंट पे अगर मैं बात करूं तो special guidance classes for mains 2021 by toppers. Toppers के द्वारा कुछ लेक्चर्स के माध्यम से भी आपको गाइड किए जाएंगे कि टॉपर्स ने कौन सा फॉर्मूला अपनाया था, कौन सा ट्रिक अपनाया था, किस तरह से उसका टाइम टेबल था, किस तरह से उसने स्टडी किया, किस तरह से उसका मेंस का प्रिपरेशन था, ये भी वो आपसे डिस्कस करेंगे, अपने एक्सपीरियंस शेयर करेंगे 10 से 12 लेक्चर्स के माध्यम से, ताकि आपको आपका जो गाइडेंस है वो और बेहतर हो सके। बात समझ आ रही? अगले पॉइंट पे अगर हम बात करें तो previous year questions paper analysis with different angles. पिछले 4 से 5 साल के क्वेश्चंस पेपर का हम एनालिसिस करेंगे और उसके ट्रेंड को समझने का कोशिश करेंगे कि उसका ट्रेंड कैसे रहा है।
अगर पॉलिटी के एक टॉपिक से दो नंबर का क्वेश्चन पूछा गया तो उसी टॉपिक से अगले साल अगर चार नंबर के क्वेश्चन पूछे गए तो क्वेश्चन में क्या बदलाव आया, और जब दो नंबर में ऐसा आंसर लिखा जाता है तो चार नंबर में कैसा आंसर हुआ होगा या फिर कैसा आंसर हो सकता था। तो बदलते हुए ट्रेंड को समझना बहुत ही समझदारी होता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो इसीलिए आप ट्रेंड को समझ सको, उसकी इंपॉर्टेंस को समझ सको, सिलेबस को गहराई से समझ सको, ग्राफ के माध्यम से समझ सको, चार्ट के माध्यम से समझ सको। तो इसीलिए इसमें आपको चार से पांच वीडियो जो है वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर का एनालिसिस करके दिया जाएगा। बात समझ आ रही? अब yearly current affair issues crux, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि आप देखो, आपको पता है कि आप अपने मेंस के आंसर राइटिंग में अगर करंट अफेयर का वैल्यू एडिशन करते हो तो आपके आंसर का वेटेज बढ़ जाता है, ये आपको पता है। लेकिन वैल्यू एडिशन करें कैसे, कौन से टॉपिक में करंट अफेयर को हम ऐड कर सकते हैं, क्वेश्चन की डिमांड को कैसे समझे कि इसमें करंट अफेयर का इनपुट भी डाला जा सकता है। सिर्फ करंट अफेयर पढ़ने से आप करंट अफेयर का वैल्यू एडिशन नहीं कर सकते। बात समझ आ रही? तो प्रॉपर आपको यहाँ पर गाइड किया जाएगा, सिखाया जाएगा कि करंट अफेयर का वैल्यू कैसे किया जाता है, वैल्यू एडिशन कैसे किया जाता है, और पिछले एक साल से डेढ़ साल के इंपॉर्टेंट current affairs का क्रक्स भी आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। तो ये सात तरीके के फीचर्स आपको प्रोवाइड कराए जा रहे हैं इस क्रैश कोर्स में। तो आपको लगता है कि इसके बाद कुछ बच जाता है? एक चीज जो बच जाता है जिस पर मैं बात कर रहा था वो है डाउट क्लियरिंग सेशन की। अगर आपको पढ़ते समय किसी तरह से कोई डाउट आया तो उसको कैसे आप करोगे? ये तो स्वाभाविक सी बात है कि जब आपको आंसर राइटिंग सिखाया जा रहा है कि इतने वर्ड्स में इस तरह से लिखो, क्वेश्चंस को इस तरह से समझो, क्वेश्चन का बाइफर्केशन इस तरह से करो, तो डाउट तो जाहिर सी बात है आएगा। तो जिस लेक्चर को आप जिस वक्त देख रहे हो, मान लो यहां पर निकहत मैम का आप हिस्ट्री का लेक्चर देख रहे हो और इसी वक्त इसी वीडियो को देखते समय आपको डाउट आया, तो यहीं पर आपके बगल में ही एक पैनल होगा, यानी कि एक चैट बॉक्स होगा, वहां पर आप अपना चैट को टाइप करेंगे, एंटर करेंगे तो वो तुरंत नोटिफिकेशन के थ्रू निखत मैम के पास पहुंच जाएगा। और अगर निखत मैम उसी वक्त फ्री रही या फिर उनका किसी तरह से कोई रिकॉर्डिंग ना चल रहा होगा तो वो तुरंत आपको रिप्लाई करेंगी और जैसे ही वो रिप्लाई करेंगी आपके मोबाइल पे नोटिफिकेशन के माध्यम से आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। तुरंत आपके मोबाइल पे नोटिफिकेशन आएगा।
तो एक बेहतर डाउट क्लियरेंस का मैकेनिज्म भी हमने तैयार किया है ताकि आपका डाउट भी बेहतर तरीके से जो है वो क्लियर हो सके। तो इतने सारे पॉइंट्स पे, इतने सारे मटेरियल्स के साथ हम इस पूरे प्रोग्राम को लेकर आए हैं। और मानकर चलो कि इस प्रोग्राम को पिछले चार से पाँच महीने में अलग-अलग पॉइंट पे समझ कर कि क्या चैलेंजेस आ सकते हैं, क्योंकि सिर्फ कोर्स लॉन्च करना हमारा उद्देश्य नहीं है। हम जो कमिटमेंट किए, हमने जो कमिटमेंट किया, उस कमिटमेंट का हंड्रेड परसेंट फुलफिल हो वो कमिटमेंट, इस पर कैसे काम कर सकते हैं। तो Competition Community का आज के टाइम पे जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बहुत बड़ा हो चुका है और इसके आधार पे हम कह सकते हैं कि जितने भी यहाँ पर पॉइंट्स दिए गए हैं उसका फुलफिल किया जाएगा, यानी कि पूरी तरह से जो है कमिटमेंट फुलफिल होगा। अब इसके बाद अगला पॉइंट कि कोर्स कब से उपलब्ध होगा। तो यह कोर्स आपको 21 फरवरी 2022 से लेकर 21 मई 2022 तक उपलब्ध होगा, यानी कि 21 फरवरी 2022 से सीक्वेंसली हम वीडियो डालेंगे 21 मई 2022 तक। डेली बेसिस पे आप पढ़ें, डेली बेसिस पे हम वीडियो डालते जाएंगे। और अगर हम इस कोर्स की वैलिडिटी की बात करें तो इस कोर्स का वैलिडिटी आपके मेंस एग्जामिनेशन तक होगा, यानी कि तीन से चार महीने तक का होगा। और इसके पीछे का तर्क ये है, आप ये ना सोचें कि इसका वैलिडिटी हम सिर्फ तीन से चार महीने क्यों दे रहे हैं, इसके पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न है, बहुत बड़ा तर्क है। क्योंकि इंसान का जो साइकोलॉजी होता है ना, वो चीज़ों को टालने का होता है। और आप जब प्रीलिम्स क्रैक करेंगे तो आपके पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी होगा मेंस लिखने का। और हम नहीं चाहते कि आपके पास में ज़्यादा वैलिडिटी हो, आप चीज़ों को टालें। हम ये चाहते हैं कि आप ये सोचकर चलो कि आपका ये आखिरी प्रयास है और इसी बार आपको मेंस क्रैक करना है। और इसीलिए इस कोर्स का हम तीन से चार महीने का वैलिडिटी दे रहे हैं, आपके मेंस एग्जामिनेशन तक ही वैलिडिटी दे रहे हैं, ताकि आप फोकस रहें कि मुझे इतने दिनों तक ही इस पूरे कोर्स को खत्म करके आपको मेंस एग्जाम लिखना है और आपके पास ये आखिरी प्रयास है मेंस क्रैक करने का। आप इस मेंटालिटी के साथ एग्जाम दें, इसीलिए हमने इसका जो वैलिडिटी है सिर्फ मेंस एग्जाम तक रखा है। बात समझ आ रही है? इसके बाद टेस्ट सीरीज कब से शुरू होगा? तो टेस्ट सीरीज आपका 27 फरवरी 2022 से शुरू होगा और 15 मई 2022 तक चलेगा। टेस्ट सीरीज के सारे फायदे मैं आपको बता चुका हूं। 21 टेस्ट होने वाला है, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही मोड पे होने वाला है। ऑफलाइन में कंडीशन है रायपुर और बिलासपुर में ही ऑफलाइन सेंटर होंगे, 100 सीट लिमिट होंगे, तो जितना जल्दी आप रजिस्ट्रेशन करा लोगे आप फायदे में रहोगे। हम आपकी कॉपी को दो बार चेक करके दे रहे हैं, दस दिन में आपको कॉपी वापस दे रहे हैं चेक करके, अलग से मार्क करेंगे, अलग से कमेंट करेंगे, आपकी कॉपी को बेहतर तरीके से एनालिसिस करेंगे। ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। तो टेस्ट सीरीज के ये बेनिफिट्स हैं। अब सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि इस कोर्स का फीस कितना होगा, और जितना आपसे यहां पर फीस लिया जा रहा है ना, मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि अगर इस तरह से One Stop One Solution की हम बात करें तो आपको कोई भी इंस्टीट्यूट नहीं देने वाला है। और यह भी सोच लो कि जब मेंस की बात होगी तो अगर इतने सारे पॉइंट्स पे अगर आपको कोई कोर्स अवेलेबल कराता है तो मुझे नहीं लगता कि कोई चालीस पचास हजार से नीचे में कोई देगा आपको। कंप्लीट एक्सेस, आप, आपको पूरा सपोर्ट यहां पर दिया जाएगा। अब आपके मन में किसी भी तरह से कोई शंका ना रहे, कोई डाउट ना रहे, इसलिए हमने पूरा बाइफरगेट कर दिया है। एक एक चीजों को हमने बाइफरगेट किया है ताकि आप समझ सकें कि आपसे कहां पर कितना फीस लिया जा रहा है। मैं एक एक करके आपको बताता हूं। अगर CGPSC मेंस क्रैश कोर्स की बात करें हम, तो पिछले साल हमने क्रैश कोर्स का जो रेट रखा था वो नौ हजार रुपये रखा था। इस वर्ष हमने इसका रेट आठ हजार रुपये रखा है। इसके अलावा CGPSC mains complete online course की बात करें तो हमारी वेबसाइट पे आज भी अवेलेबल है, वेब विजिट करें वेबसाइट पे। इसका रेट दस हजार रुपये है और इंग्लिश मीडियम का भी लगभग दस से ग्यारह हजार रुपये रेट है। अगर दोनों का हम यहाँ पर आपको एक्सेस दे रहे हैं तो वो तो ऐसे ही बीस हजार हो जाता है, लेकिन हम यहाँ पर एक ही काउंट कर रहे हैं दस हजार रुपये। और इसका इस साल जो प्राइस होगा, इस पैकेज में जो प्राइस होगा वो होगा आपका आठ हजार पांच सौ रुपए का। CGPSC mains test series दस दिन, दो बार चेक, बेहतर एनालिसिस, सब कुछ जो आपको कोई नहीं देता हम दे रहे हैं। पिछले साल इसका प्राइस था पैंतालीस सौ रुपए, इस वर्ष है सिर्फ पैंतीस सौ रुपए। CGPSC mains test series toppers answer sheet, मैं पहले ही बता चुका हूं कि इसका बेनिफिट क्या होता है। और एक प्रिपरेशन करने वाला, मेंस का प्रिपरेशन करने वाला बंदा यही सोचता है कि काश मुझे टॉपर्स के आंसर शीट मिलते। तो तीस टेस्ट होगा। पिछले साल हमने तीन हजार रुपये इसका रेट रखा था, इस साल पच्चीस सौ रुपये है। Special guidance classes for mains by selected candidates, पंद्रह क्लासेस आपको अवेलेबल कराए जाएंगे जो गाइड करेंगे। इसका हमने फीस जो है इसमें इंक्लूड नहीं किया, ये बिल्कुल एब्सोल्युटली फ्री है, इसी पैकेज में है। लेकिन previous year question paper analysis with different angles, इसका फीस एक हजार रुपये रखा गया है। बहुत बेहतरीन तरीके से एनालिसिस किया जाएगा ताकि सिलेबस के अकॉर्डिंग आप चीजों को समझ सके कि रिक्वायरमेंट क्या है। बात समझ आ रही? इसके अलावा ईयरली current अफेयर इश्यूज का जो क्रक्स, जिसका डिटेल मैंने आपको वहां पर बताया, इसका प्राइस जो है हजार रुपए रखा गया है। और टोटल अगर हम बात करें तो चौबीस हजार पांच सौ रुपए इन सबको ऐड कर दोगे तो। अब हमको जीएसटी भी देना पड़ता है, अट्ठारह परसेंट के हिसाब से गवर्नमेंट को टैक्स तो देना ही पड़ता है। जब जीएसटी ऐड करोगे तो ये चार हजार चार सौ दस रुपये हो जाता है और टोटल ये आपका पैकेज बनता है अट्ठाईस हजार नौ सौ दस रुपये का। लेकिन अगर आप इक्कीस फरवरी दो हज़ार बाईस तक रजिस्ट्रेशन करा लेते हैं तो इस पर तीस परसेंट का डिस्काउंट हमने रखा है और ये आपको मिल जाएगा बीस हज़ार दो सौ सैंतीस रुपये में। रिपीट कर रहा हूं, अगर आप इक्कीस फरवरी दो हज़ार बाईस तक रजिस्ट्रेशन करा लेते हैं तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा तीस परसेंट का और ये आपको अवेलेबल हो जाएगा बीस हज़ार दो सौ सैंतीस रुपये में।
और मेरा दावा है कि इतने सारे पॉइंट्स पे कोई भी इंस्टीट्यूट अगर वर्क करने की, खैर कर नहीं पाएंगे, अगर करने की कोशिश भी करते हैं तो ये जो फीस का नंबर आपको दिख रहा है ये कहीं ना कहीं डबल होता। लेकिन Competition Community का उद्देश्य पैसा कमाना है ही नहीं। आप तक बेहतर क्वालिटी का कंटेंट पहुंच सके, आपको बेहतर सपोर्ट दिया जा सके, बेहतर वीडियो लेक्चर्स दिए जा सके, बेहतर तरीके से आपका डाउट क्लियरेंस हो, आपको बेहतर तरीके से आंसर राइटिंग करना सिखाया जा सके, बेहतर तरीके से वैल्यू एडिशन करना सिखाया जा सके, कंटेंट इनहेंस हो आपका, स्किल इनहेंस हो आपका। इस पर फोकस करने के लिए Competition Community ने अपना इंफ्रास्ट्रक्चर को बहुत बड़ा किया है और लगभग 100 लोगों की टीम बैठी है और 100 लोगों की टीम आपके पीछे वर्क करने वाली है, इसीलिए इसका फीस जो है इस नंबर में आपको दिख रहा है। लेकिन Competition Community लोकतंत्र में विश्वास रखता है, इसीलिए अगर आपको इस पर किसी भी तरह से कोई सुझाव देना है तो 10 फरवरी 2022 तक नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप के जरिए आप अपना सुझाव हमें भेज सकते हैं। ध्यान रखिएगा, 10 फरवरी 2022 तक ही आपका सुझाव आमंत्रित है। रजिस्ट्रेशन कब से करा सकते हैं? तो 1 फरवरी से रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुका है। आप वेबसाइट पर विजिट करें या Competition Community का प्ले स्टोर से मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें, वहां से आप रजिस्ट्रेशन बहुत आसानी से करा सकते हैं। बात समझ आ रही? और फिर से एक बार बोल दे रहा हूँ, 21 फरवरी 2022 तक रजिस्ट्रेशन करा लें, 30% का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। और इसके अलावा भी अगर किसी भी तरह से कोई भी मन में सवाल हो, किसी भी तरह का कोई भी सवाल, तो आप डायरेक्ट हमसे इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं, इस नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं, या फिर competition community at the rate Gmail dot com पे आप हमें मेल कर सकते हैं। नंबर है double nine nine three double five double five eight five. तो ये कंप्लीट पैकेज है क्रैश कोर्स का, One Stop One Solution मैं फिर से कह रहा हूं, और पूरी तरह से जी तोड़ मेहनत आपके पीछे किया जाएगा, पूरी तरह से डेडिकेटेड होकर किया जाएगा। तो अगर आप थोड़ा सा भी सीरियस हैं तो एक बार आप हमारे साथ ज़रूर जुड़िएगा। तो आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much.